बट एक बार फिर से देख लेते हैं, अगर हो जाता है तो वेल एंड गुड। कुछ तो इशू है। हो गया हो गया हो गया। हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं SSC CHSL के करंट अफेयर पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे इंपॉर्टेंट सवाल जो कि पूर्ण है। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों सभी लोगों को भर भर के यहाँ पे दोस्तों गुड इवनिंग। तो चलिए इस सेशन को स्टार्ट करेंगे और बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग मोटिवेशनल कोट के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे जस्ट अ मिनट, ठीक है, तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं दोस्तों। दोस्तों मैंने टीम को बता दिया है, जैसी टीम कनेक्ट होती है मैं आपको यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करेंगे इस सेशन को, ठीक है। बफर हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर मैंने बता दिया है दोस्तों टीम को, ठीक है।
देख ये लो वही हो रहा है। लैन डिटेक्ट ही नहीं कर रहा देखा शायद से।
तो उधर नीचे में आएंगे नहीं।
हर स्टूडियो में हो रहा है
नहीं, जूम ही हो रहा है अभी।
तो एटलीस्ट दूसरे में लेक्चर लगा देते हैं अगर पॉसिबल।
किसी को रिस्टार्ट मारते एक बार।
हाँ, क्लास में।
फ्रंट एंड पे बफर ही दिखा रहा है। अच्छा तो दोस्तों अभी एक बार क्लियर है क्या, फटाफट से बताइए एक बार अगर क्लियर है ये स्क्रीन और वॉइस मेरी आपके लिए तो फटाफट से एक बार थम्स अप करेंगे और फिर हम लोग बढ़ेंगे दोस्तों अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे क्लियर है, क्लियर है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग समय वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। एक बार फटाफट से सभी लोग शेयर कर दीजिए जिससे सभी लोग जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सके। करेंगे हम रैपिड फायर राउंड क्योंकि हमें ज्यादा क्वेश्चन करना है दोस्तों, क्योंकि एग्जाम बहुत जल्द आपके हैं, ठीक है। तो अगर जिंदगी में कुछ पाना है तो तरीके बदलो, इरादे नहीं दोस्तों। तो इरादे हम बिल्कुल नहीं बदलने वाले हैं, तरीके बदलेंगे, तरीके में बदलेंगे कि इसको स्किप करेंगे, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। In which state 9 new dairy plants will be set up by 2024? 2024 तक किस राज्य में 9 डेयरी प्लांट स्थापित किए जाएंगे? हरियाणा में, गुजरात में, पंजाब में या उत्तर प्रदेश में? फटाफट से बताइए दोस्तों। यूपी, यूपी, यूपी। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगले सवाल पे बढ़ेंगे, जल्दी जल्दी आंसर करेंगे दोस्तों, ठीक है। अगला question, who has been appointed as the director general of the national informatic, informatics centre? दोस्तों राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? रमन शर्मा, कमल सिंह, अंजलि उपाध्याय और राजेश गिरे। कौन है दोस्तों? यहाँ पे राजेश, राजेश कह रहे दोस्तों, करेक्ट आंसर हो जाएंगे राजेश गिरा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ेंगे। अगला सवाल आपके लिए, which state celebrated third edition of annual orange festival 2023 on 24-25 जनवरी 2023? दोस्तों किस राज्य ने 24-25 जनवरी 2023 को वार्षिक ऑरेंज फेस्टिवल 2023 का तीसरा संस्करण मनाया है? असम, नागालैंड, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा। यहाँ पे नागालैंड कह रहे हैं गोविंद, धनंजय, सम्राट, जेम्स बॉन्ड, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा नागालैंड। नागालैंड में दोस्तों और कौन सा त्योहार? हॉर्नबिल का त्योहार याद रखिएगा दोस्तों, हॉर्नबिल का त्योहार, शेकरेनी त्योहार, कौन सा दोस्तों? शेकरेनी त्योहार, मौसू त्योहार, कौन सा दोस्तों? मौसू त्योहार, ये आपको यहीं पर मिलेगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। Mohit Grewal has won the bronze medal from India in the Commonwealth Game 2022, he is related to which sport? Mohit Grewal ने राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के ओर से कांस्य पदक जीता था, वह किस खेल से संबंधित है? Hockey, table tennis, weight lifting और रेसलर। क्या है दोस्तों वो?
रेसलिंग, रेसलिंग कह रहे हैं यहाँ पे, रोहित कह रहे हैं रेसलिंग, इंदु कह रहे हैं सर रेसलिंग होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा रेसलर है वो, एक क्या है वो रेसलर है, आपको नाम ध्यान रखना है। वेट लिफ्टिंग से दोस्तों गोल्ड मेडल किसने जीता था दोस्तों? गोल्ड मेडल अगर मैं बात करता हूं मीराबाई चानू ने जीता था। किसने जीता था? मीराबाई चानू ने जीता था, ये आपको याद रखना है। टेबल टेनिस में दोस्तों शरद कमल जी का नाम ध्यान रखिएगा, ठीक है, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, In the uh, Asian Wrestling Championship, who won the silver in 57 kg category freestyle category in April 2022? दोस्तों एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में अप्रैल 2022 में 57 किलोग्राम फ्री स्टाइल वर्ग में किसने रजत पदक जीता है? डी गुकेश, अंशु मलिक, मनदीप सिंह और रिया जेडॉन। किसने जीता है दोस्तों फटाफट से बताइए। यहाँ पे कह रहे सर अंशु मलिक होने चाहिए, बलजीत कह रहे हैं, रोहित कह रहे हैं, ठीक है दोस्तों जितने लोग कह रहे हैं अंशु मलिक, अंशु मलिक, उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों 90 लोग लाइव है, फटाफट से एक बार जल्दी जल्दी से शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे। अगला question, who has won a silver medal in the women's 50 metre rifle three position event at the ISSF shooting world cup 2022? 2022 की बात की जा रही है। आईएसएसएफ शूटिंग विश्व कप 2022 में महिलाओं की 50 मीटर राइफल थ्री पी स्पर्धा में रजत पदक किसने जीता था? अनीसा सैयद, वेदिका शर्मा, अंजुम मॉडगिल और श्रियंका सारंगी। जल्दी से बताइए। यहाँ पे अंजुम मॉडगिल कह रहे हैं, ओके, सम्राट, जेम्स बॉन्ड, सुशील, रवि कुमार, तुषार, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा अंजुम मॉडगिल करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। Who is the author of the book on board my year in BCCI? On board my years in BCCI नामक पुस्तक के लेखक कौन है? शार्दुल ठाकुर, इकबाल अब्दुल्ला, रत्नाकर शेट्टी या फिर श्रेयस अय्यर। ये किसकी किताब है दोस्तों? यहाँ पे कह रहे sir Ratnakar Shetty, Ratnakar Shetty correct answer यहाँ पे हो जाएंगे रत्नाकर शेट्टी। बीसीसीआई की बात हो रही है दोस्तों, board cricket council of India इसका फुल फॉर्म है। इसको स्थापित कब किया गया था? 1928 में। हेडक्वार्टर कहां पर है? मुंबई में है, मुंबई में, ठीक है। और इसके दोस्तों प्रेसिडेंट कौन है? प्रेसिडेंट याद रखिएगा हाल ही में बने थे, ठीक है। करंट अफेयर के दोस्तों क्वेश्चन बन जाएगा रॉजर बिन्नी। क्या दोस्तों? रॉजर बिन्नी, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। Who has won the gold medal in 2022 Asian Youth and Junior Weightlifting Championship in July 2022? जुलाई 2022 में एशियाई युवा और जूनियर भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2022 में किसने स्वर्ण पदक जीता है? हर्षदा गरुड़, लशा तलाखजे, एको यूली ईरान या फिर सतीश शिवालिंगम। जल्दी से बताइए। गोविंद कह रहे सर डी, मंगेश कह रहे सर ए, रवि डी के साथ जा रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए ऑप्शन, हर्षदा गरुड़ यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। क्या होगा दोस्तों? ए ऑप्शन करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ेंगे।
In which sport did Satwik Sairaj और Rankireddy and Chirag Shetty win India's third consecutive gold medal at the 2022 Commonwealth Game in Birmingham? Satwik Sairaj, Rankireddy और दोस्तों चिराग शेट्टी ने किस खेल में बर्मिंघम में बाई, 2022 राष्ट्रमंडल खेलों में भारत का लगातार तीसरा स्वर्ण पदक जीता है? बैडमिंटन, टेबल टेनिस, क्रिकेट और टेनिस, किसमें जीता था दोस्तों? बैडमिंटन, बैडमिंटन कह रहे दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा बैडमिंटन। और आपको पता होगा दोस्तों थॉमस कप, दोस्तों थॉमस कप भी दोस्तों भारत ने जीता था, भारत ने जीता था 2022 का, ठीक है, जो कि कहां पर हुआ था? बैंकॉक थाईलैंड में, ठीक है, बैंकॉक थाईलैंड में, ये आपको ध्यान रखना है, ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे पढ़ते हैं। अगला सवाल दोस्तों, England remains in dash place following their quarter final performance in FIFA 2022। FIFA 2022 में अपने क्वार्टर फाइनल प्रदर्शन के बाद इंग्लैंड डैश स्थान पर बना हुआ था, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवंथ। कौन से पोजीशन पे बना था दोस्तों? सम्राट कह रहे सर फिफ्थ होना चाहिए, ओके। नेहा कह रहे सर फोर, बलजीत कह रहे सर फोर, यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों फिफ्थ पोजीशन पे, ठीक है, पांचवें स्थान पर, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर हम फीफा 2022 की बात करें तो किस टीम ने जीता था? अर्जेंटीना ने जीता था। किसने जीता था? अर्जेंटीना ने जीता था। किसको हराया था? फ्रांस को हराया था, ठीक है। और अगर हम बात करें दोस्तों गोल्डन बॉल किसे दिया गया था? तो लियोनेल मेसी को दिया गया। किसको? लियोनेल मेसी को दिया गया, ठीक है। और अभी दोस्तों हाल ही में दो तीन दिन पहले की बात है दोस्तों, आ, शायद कल की न्यूज की बात है, लियोनेल मेसी को दोस्तों बेस्ट प्लेयर का अवार्ड भी दिया गया है, ठीक है, फीफा बेस्ट प्लेयर अवार्ड, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। चलें आगे, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल, which company has won the best rail freight service provider award at the national logistic excellence award 2022? National logistics excellence award 2022 में किस कंपनी ने best rail freight service provider का पुरस्कार जीता है? Alvic logistic private limited, jet freight logistic limited, Aegis logistic limited और अडानी लॉजिस्टिक लिमिटेड। सम, अ, अमर कह रहे सर अडानी होना चाहिए, रवि कह रहे सर अडानी, धनंजय, मोहम्मद आसिफ, बहुत बढ़िया, अनुराग, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? अडानी लॉजिस्टिक लिमिटेड यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, who won the medal in the final of the 50 meter rifle 3 position event at the Khelo India University Game in Bengaluru? Bengaluru में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम में 50 मीटर राइफल 3 पोजीशन इवेंट में फाइनल में किसने स्वर्ण पदक जीता था? वो आर्यन पंचाल थे, सरताज सिंह तिवाना, गोविंद सुनील महाजन और मनदीप सिंह। कौन थे दोस्तों फटाफट बताइए। यहाँ पे बी ऑप्शन कह रहे हैं इंदु, गोविंद कह रहे सर बी होना चाहिए, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर बलजीत कह रहे सर बी, करेक्ट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। सरताज सिंह तिवाना यहाँ पे करेक्ट आंसर होंगे। बहुत ही बढ़िया दोस्तों। अगले क्वेश्चन बढ़े, वेरी गुड रॉबिन, नेहा, जयदीप। अगला सवाल, in December 2022 the prime minister of which country submitted a bid to join the European Union? दोस्तों दिसंबर 2022 में किस देश के प्रधानमंत्री ने यूरोपीय संघ में शामिल होने के लिए आवेदन दिया है? अल्बेनिया, मोंटेनेग्रो, कोसोवो और यूगोस्लेविया। जल्दी से बताइए।
कोसोवो, कोसोवो कह रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा कोसोवो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों, Which company has partnered with the Sairam, uh, sorry, Safran helicopter engines to develop helicopter engines in July 2022? जुलाई 2022 में हेलीकॉप्टर इंजन विकसित करने के लिए किस कंपनी ने सफरान हेलीकॉप्टर इंजन के साथ साझेदारी की है? Hindustan aeronautical limited, troop conference limited या एडवांस्ड वेपन इक्विपमेंट इंडिया या दोस्तों म्यूनिशन इंडिया लिमिटेड। जल्दी से बताइए। H A L, H A L, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगला सवाल आपके लिए, Who has smashed the women's 100 meter uh, hurdle national record for the second time in less than two weeks in मई 2022? मई 2022 में दो सप्ताह से भी कम समय में दूसरी बार महिलाओं की 100 मीटर बाधा राष्ट्रीय रिकॉर्ड को किसने तोड़ा है? क्या वो ललिता बाबर हैं, दूती चंद हैं, हिमा दास हैं या फिर ज्योति यराजी हैं? फटाफट से बताइए। यराजी, यराजी कह रहे दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगी ज्योति यराजी, ठीक है। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, लेकिन उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, फटाफट से एक बार शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, Who is the author of the book A Little Book of India celebrating 75 years independence released in January 2022? जनवरी 2022 में विमोचन पुस्तक के uh, sorry A Little Book of India celebrating 75 years of independence के लेखक कौन है? सुबीरा प्रसाद, अनुकृति उपाध्याय, राहुल रवायल या रस्किन बॉन्ड? किसकी है दोस्तों ये? रस्किन बॉन्ड, रस्किन बॉन्ड, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे रस्किन बॉन्ड, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। The Cabinet Committee on Economic Affairs has approved the continuation of dash from 1 April to 31 March 2026. आर्थिक कार्यों की मंत्रिमंडलीय समिति ने डैश को 1 अप्रैल 2022 से 31 मार्च 2026 तक जारी रखने की मंजूरी दी है। क्या वो जल जीवन मिशन है, पीएम श्रम योगी मानधन है, यहाँ पे समग्र शिक्षा है या राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान है? फटाफट से बताइए। यहां पर ए ऑप्शन कह रहे हैं मंगेश, सम्राट, इंदु, जयदीप, अनुराग, कामिनी। ओके, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर 4, राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। 4 होगा, ए नहीं होगा दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलिए अगला सवाल दोस्तों, on which day global recycling day held annually? दोस्तों वैश्विक पुनर्चक्रण दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? 15 मार्च, 16 मार्च, 17 मार्च या 18 मार्च? कब मनाया जाता है दोस्तों? फटाफट से बताएंगे। यहां पे 18 कह रहे हैं कैप्टन मॉर्गन, इंदु, अनुराग, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों 18 मार्च, ठीक है, 18 मार्च करेक्ट होगा। मैंने आपको बताया था दोस्तों 22 मार्च आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। 22 मार्च क्यों? 22 मार्च को मनाया जाता है क्या दोस्तों? वाटर डे। क्या मनाते हैं दोस्तों? वाटर डे मनाते हैं, ठीक है। और दोस्तों 10 मार्च को, 10 मार्च को क्या मनाया जाता है? सीआईएसएफ डे, ठीक है, सीआईएसएफ डे, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, which country has secured the lowest rank in the human development index report 2022? दोस्तों मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट 2022 में किस देश ने न्यूनतम रैंक हासिल की है? क्या वो नाइजर ने, साउथ सुडान, सीरिया या सोमालिया? किसने किया था दोस्तों? यहाँ पे क्या सर सोमालिया, सोमालिया। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? साउथ सुडान ने किया था। अच्छा दोस्तों भारत की रैंक क्या थी दोस्तों ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में? इंडिया की रैंक क्या थी? सभी लोग कमेंट करके बताएंगे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में भारत की रैंक क्या थी, ठीक है। हाँ जी साउथ सुडान यहाँ पे सही होगा। सभी लोग बताएंगे इंडिया की। दोस्तों ये होमवर्क लिख लीजिए, होमवर्क यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, होमवर्क है, ठीक है। सभी लोग क्या करेंगे कमेंट बॉक्स में आंसर करेंगे इसको। हाँ देखिए अब सबके अलग अलग आ रहे हैं, कोई 121 बता रहा है, 132 बता रहा है, कोई 136 बता रहा है, तो सबके अलग अलग आ रहे हैं दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, who among the following has become the fourth fastest athlete in 200 metre in May 2022? निम्नलिखित में से कौन मई 2022 में 200 मीटर में चौथा सबसे तेज एथलीट बन गया है? Yohan Blake, Usain Bolt, Tyson Gay और एरियन नाइटन। जल्दी से बताइए। यहाँ पे रोहित कह रहे सर एरियन होना चाहिए, ओके। उसेन बोल्ट दोस्तों यहाँ पे आप देखिए चौथा नंबर फास्टेस्ट पूछा है, उसेन बोल्ट चौथे नंबर पे नहीं है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर होंगे दोस्तों एरियन नाइटन, ठीक है, एरियन नाइटन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे। लगता है आप लोगों ने यहाँ पे जितने लोग उसेन बोल्ट आंसर दे रहे हैं आप लोगों ने ये नहीं पढ़ा, ठीक है, तो अच्छे से आंसर करिए दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन पढ़े दोस्तों। 145 लोग हैं, फटाफट से एक बार शेयर और लाइक करेंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों, Which of the following release the financial stability report in December 2022? दोस्तों निम्नलिखित में से किसने वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट दिसंबर 2022 में जारी की है? आरबीआई, नीति आयोग, सेबी या फिर नाबार्ड? किसने किया था दोस्तों? यहाँ पे कह रहे सर आरबीआई, आरबीआई, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आरबीआई हो जाएगा। आरबीआई के दोस्तों अगर करंट में पूछा जाए गवर्नर कौन है, तो गवर्नर है दोस्तों शक्तिकांत दास जी। कौन है? शक्तिकांत दास जी हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और शक्तिकांत दास जी कौन से नंबर के हैं? 25वें नंबर के हैं। अच्छा अभी दोस्तों हाल ही में वर्ल्ड बैंक के दोस्तों अगर हम बात करें उसके प्रेसिडेंट दोस्तों यहाँ पे नियुक्त हुए हैं, ठीक है। पहले डेविड मालपास, सॉरी यहाँ पे मालपास थे, डेविड मालपास, अब उनकी जगह दोस्तों कौन आ गए फटाफट से बताइए। हाँ जी वेरी गुड, यहाँ पे वेरी गुड धनंजय ने सबसे पहले आंसर दिया है, अजय बंगा, ठीक है, कैप्टन मॉर्गन, सम्राट, अमर, अनुराग, रवि, बहुत बढ़िया। यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों? अजय बंगा हो जाएंगे, ठीक है। कौन हो जाएगा? अजय बंगा यहाँ पर करेक्ट आंसर होंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल, Which state has won the 12th Hockey India Senior Women National Championship 2022? किस राज्य ने दोस्तों 12वीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 जीती है? पंजाब ने, हरियाणा, राजस्थान या फिर उड़ीसा? किसने जीता दोस्तों?
यहाँ पे कह सर हरियाणा, कुछ लोग कह सर उड़ीसा, उड़ीसा, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा उड़ीसा ने जीता है, ठीक है, उड़ीसा ने, ठीक है, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। उड़ीसा की कैपिटल क्या है दोस्तों? भुवनेश्वर है, ठीक है, भुवनेश्वर, ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों उड़ीसा ने ही आपको याद होगा एक स्कीम की शुरुआत की थी जिसका नाम था छाता स्कीम, और ये आपके एग्जाम में पूछा गया था, किसमें? एसएससी सीजीएल टीयर 1 में पूछा गया था। और आज दोस्तों एसएससी सीजीएल टीयर 2 भी हुआ था, उसका हम लोगों ने एनालिसिस भी किया था। क्वेश्चन जो पेपर आज का था वो दोस्तों मॉडरेट लेवल का था। मॉडरेट मतलब मैं तो कहूंगा इजी टू मॉडरेट था, डिफिकल्ट क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिले थे, ठीक है। जो भी सीजीएल टीयर 2 देखा दिया होगा आज उसको पता होगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, to mark independence from British rule India has celebrated its dash on 15 August 2022। दोस्तों ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता को चिन्हित करने के लिए भारत ने 15 अगस्त 2022 को अपना डैश मनाया है। 76th independence day, 75th, 77th और 73rd। दोस्तों आपको पता है भारत ने मनाया था आजादी का अमृत महोत्सव, राइट? क्या मनाया था दोस्तों? तो यहाँ पे दोस्तों 76 मनाया था, ठीक है। 75th दोस्तों हम लोगों ने रिपब्लिक डे मनाया था क्या? जल्दी से बताइए। यस, 76, 76 जितने लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा 15 अगस्त 2022, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पे। Who is the author of the book tribal and indigenous languages of the India released in February 2022? फरवरी 2022 में जारी दोस्तों भारत की जनजाति और स्वदेशी भाषाओं पर एक पुस्तक के लेखक कौन है? रमेश सी गौर, रामचंद्र गुहा, सतीश कौशिक और आरिफ मोहम्मद। फटाफट से बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी से सभी लोग आंसर बताएंगे। यहाँ पे कह रहे हैं बहुत बढ़िया, चलिए तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए रमेश सी गौर, रमेश सी गौर उनका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर 1 यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़े आगे, चलिए आगे बढ़ते दोस्तों अगले क्वेश्चन पे। वेरी गुड, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, the prime minister of which country has announced his resignation in January 2022 amid political deadlock following a military coup. दोस्तों सैन्य तख्ता पलट के बाद राजनीतिक गतिरोध के बीच जनवरी 2022 में किस देश के प्रधानमंत्री ने अपने इस्तीफे की घोषणा की थी? सोमालिया, इथोपिया, सूडान और नाइजीरिया। जल्दी से बताइए। यहाँ पे कह रहे सर सम्राट कह रहे सर इथोपिया हो लग रहा है, धनंजय कह रहे सर इथोपिया, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों सूडान के दोस्तों, ठीक है, सूडान के यहाँ पर याद रखिएगा प्राइम मिनिस्टर ने दोस्तों घोषित किया था रेजिग्नेशन दोस्तों यहाँ पे किया था डिक्लेयर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, लेकिन उससे पहले फटाफट से 165 लोग लाइव हैं, जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, as per world population prospect 2022 India will surpass China as most populous country on the earth in dash. World population prospect 2022 के अनुसार भारत डैश में पृथ्वी पर सबसे अधिक आबादी वाले देश के रूप में चीन को पीछे छोड़ देगा। 2023, 2024, 2025 और 2026। फटाफट से बताइए।
2025 कह रहे हैं, कुछ लोग 2023 कह रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पे 2023 करेक्ट आंसर होगा। भारत 2023 में ही छोड़ देगा पीछे, ये याद रखेगा, ठीक है। अगला question, who won a gold medal in a swimming at Danish Open 2022 in Copenhagen in April 2022? अप्रैल 2022 में कोपेनहेगन में डेनिश ओपन 2022 में तैराकी में स्वर्ण पदक किसने जीता है? सरताज सिंह तिवाना, वेदांत माधवन, गोविंद सुनील महाजन और डी कुकेश। किसने जीता दोस्तों? यहाँ पे वेदांत वेदांत कह रहे हैं दोस्तों, करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे दोस्तों? वेदांत माधवन, ठीक है। ये किसके पुत्र हैं दोस्तों? एक्टर आर माधवन के पुत्र हैं। किसके दोस्तों? एक्टर आर माधवन के ये पुत्र हैं, ये आपको ध्यान रखना है। कोपेनहेगन दोस्तों किसकी कैपिटल है? ये दोस्तों डेनमार्क की कैपिटल है। किसकी दोस्तों? डेनमार्क की कैपिटल है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा, Gujarat Titan won the IPL 2022 title, which team held the runner up title? Gujarat Titan ने आईपीएल 2022 का खिताब जीता है, उपविजेता का खिताब किस टीम ने जीता था? Mumbai Indians, Rajasthan Royal, RCB और Chennai Super King. Rajasthan Royal, Rajasthan Royal, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा राजस्थान रॉयल, ठीक है। ये मैच कहां पर हुआ था दोस्तों? मोदी स्टेडियम में हुआ था, मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में है, ठीक है। ऑरेंज कैप किसे दिया गया था दोस्तों? ऑरेंज कैप जॉस बटलर को दिया गया था। किसको दिया गया था? जॉस बटलर को दिया गया था। और पर्पल कैप किसे दिया गया था? यजुवेंद्र चहल को। किसको दिया गया था? यजुवेंद्र चहल को दिया गया था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल दोस्तों, who has become the first Indian to enter the men's long jump final at the World Athletic Championship on 16 जुलाई 2022? 16 जुलाई 2022 को विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में पुरुषों की लंबी कूद के फाइनल में प्रवेश करने वाले पहले भारतीय कौन बने थे? क्या वो कुमारवेल प्रेम कुमार, अंकित शर्मा, अमृतपाल सिंह और मुरली श्रीशंकर? कौन थे दोस्तों? यहाँ पे सम्राट कह रहे सर डी होना चाहिए, इंदु कह रहे सर डी होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर सी होना चाहिए। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों डी ऑप्शन, मुरली श्रीशंकर यहाँ पे करेक्ट आंसर होंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, on which day does Indian National Congress celebrates its foundation day? तो दोस्तों यहां पर आपसे पूछा गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किस दिन अपना स्थापना दिवस मनाता है। इंपॉर्टेंट डेज एंड दोस्तों इवेंट में ये क्वेश्चन है, 27 दिसंबर, 28 दिसंबर, 29 या फिर 30 दिसंबर। 28 दिसंबर कह रहे हैं दोस्तों यहाँ पे आ, मिर्जा, ओके, रोहित, आ, प्रिया, बहुत ही बढ़िया। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर 28 कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा, 28 दिसंबर इज दी करेक्ट आंसर. अच्छा दोस्तों, इंडियन नेशनल कांग्रेस की अगर हम बात करें, इसका गठन कब हुआ था? 1885 में हुआ था। किसके समय में हुआ था? डफरिन के समय में हुआ था, ठीक है। किसने गठित किया था दोस्तों? ए ओ हुमे ने किया था, ठीक है। और किसने अध्यक्षता की थी? डब्ल्यू सी बनर्जी ने की थी। पहला सेशन दोस्तों कहां पर हुआ था? तो वो हुआ था बॉम्बे में। कहां पर हुआ था दोस्तों? बॉम्बे में हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़े, अगला सवाल दोस्तों, which countries will host the 2022 and 2026 Commonwealth Game respectively? 2022 और 2026 राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी क्रमशः कौन से देश करेंगे? England, Australia, Australia India, India South Africa और साउथ अफ्रीका कनाडा। कौन करेगा दोस्तों 2022 का और 2026 का? जल्दी से बताइए।
यहां पे कह रहे सर होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों 2022 का तो आपको पता ही है कहां पर हुआ था दोस्तों, इंग्लैंड में हुआ था। इंग्लैंड में कहां पे? बर्मिंघम में हुआ था, राइट, बर्मिंघम में, ठीक है। और दोस्तों अब 2026 का कहां पर होगा? ऑस्ट्रेलिया में होगा। 2018 का दोस्तों आपके एग्जाम में पूछा गया था कहां पर हुआ था, तो गोल्ड कोस्ट में हुआ था। कहां पे? गोल्ड कोस्ट न्यूजीलैंड में हुआ था। कहां पे? गोल्ड कोस्ट न्यूजीलैंड में, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना, ये पूछा जा सकता है। और दोस्तों पहला कॉमनवेल्थ कब हुआ था? फर्स्ट कॉमनवेल्थ गेम जो हुआ था वो कब हुआ था? वो 1930 में हुआ था। क्या? हैमिल्टन कनाडा में, ठीक है। ये भी आपको ध्यान रखना, ये पूछा जाता है, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे, अगले सवाल पढ़ेंगे दोस्तों। यहाँ पे अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Who has been appointed as the adviser to Prime Minister Narendra Modi in May 2022? मई 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तरुण कपूर, हर्षवर्धन श्रृंगला, राजीव गौबा और पंकज जैन। किसको दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे तरुण कपूर कह रहे हैं, कुछ लोग राजीव गौबा कह रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तरुण कपूर को चुना गया था प्राइम मिनिस्टर के एडवाइजर के रूप में, ठीक है। अगला question, the senior Asian wrestling championship began in which country in April 2022? Senior एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप अप्रैल 2022 में किस देश में शुरू हुई थी? चाइना, इंडिया, जापान और मंगोलिया। फटाफट से बताइए। यहाँ पे चाइना चाइना कह रहे हैं, कुछ लोग मंगोलिया कह रहे हैं दोस्तों। करेक्ट आंसर होगा मंगोलिया। मंगोलिया की कैपिटल क्या दोस्तों? उलन बतर है। क्या दोस्तों जल्दी से बताइए? उलन बतर, ठीक है। और मंगोलिया में ही दोस्तों आपको क्या मिलेगा? गोबी डेजर्ट भी मिलेगा। क्या मिलेगा? गोबी डेजर्ट। और दोस्तों भारत मंगोलिया के साथ दोस्तों एक्सरसाइज करता है, वो कौन सा दोस्तों? नोमैडिक एलिफेंट। कौन सा दोस्तों? नोमैडिक एलिफेंट है, ये भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे। चलिए बहुत ही बढ़िया, अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ही रहा, Who has been elected as the Speaker of the US House Representative in January 2023? जनवरी 2023 लेटेस्ट क्वेश्चन एकदम दोस्तों, मैं अमेरिकी प्रतिनिधि सभा के स्पीकर के रूप में किसे चुना गया है? क्या वो केविन मैकर्थी हैं, जेरी कार्ल हैं, माइक रॉजर है या फिर नैन्सी पेलोसी है? फटाफट से बताइए। यहाँ पे नैन्सी पेलोसी कह रहे हैं अशोक, ओके, धनंजय डी के साथ जा रहे हैं, अमर डी के साथ जा रहे हैं, इंदु, मंगेश, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा भैया? लेकिन केविन मैकर्थी होगा। सब लोग एक दूसरे को फॉलो कर लो पहले, है ना। तो यहाँ पे दोस्तों जितने लोग नैन्सी पेलोसी कह रहे हैं दोस्तों उनका गलत आंसर हो जाएगा। यहाँ पे कौन हो जाएंगे? मैकर्थी आंसर हो जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़े, हाँ जी, मैकर्थी जितने लोग कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा केविन मैकर्थी। अगले क्वेश्चन बढ़े, और ये दोस्तों कौन से नंबर के होंगे स्पीकर दोस्तों? ये पचपनवें नंबर के स्पीकर हैं दोस्तों, फिफ्टी फिफ्थ नंबर के, ठीक है, फिफ्टी फिफ्थ नंबर के स्पीकर है। और हमारे यहाँ दोस्तों लोकसभा के स्पीकर कौन है अभी? लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला जी हैं। कौन दोस्तों? ओम बिरला जी हैं, ये याद रखिएगा, हमारे यहाँ के लोकसभा स्पीकर। अगले क्वेश्चन पे बढ़े, अगला question, to promote women's empowerment who has been appointed as the brand ambassador of Legend League League cricket in January 2022? महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए जनवरी 2022 में लेजेंड लीग क्रिकेट को एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? झूलन गोस्वामी, स्मृति मंधाना, मिथाली राज और शांद्रे फर्तीस। जल्दी से बताइए। मिथाली राज, मिथाली राज कह रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर होंगी झूलन गोस्वामी, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होंगी। अभी आपको याद होगा हाल ही में हरमनप्रीत कौर को, किसको दोस्तों? हरमनप्रीत कौर को दोस्तों उनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है पूमा इंडिया का। किसका बनाया गया है? पूमा इंडिया का बनाया गया है, ये याद रखेंगे। अच्छा बताइए यूनिसेफ का, यूनिसेफ का दोस्तों ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है हाल ही में? और हिंट के तौर पे मैं बता दूं किसी एक्टर को बनाया गया है, 2023 में ही बनाया गया है। फटाफट से बताइए किसको बनाया गया दोस्तों? यहाँ पे वेरी गुड, कैप्टन मॉर्गन ने सबसे पहले आंसर किया। क्या बात है, कैप्टन मॉर्गन आते ही सिक्स लगा दी है ना। हाँ आयुष्मान खुराना, अनिल बहुत बढ़िया, अन्नी, ओके अन्नी, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों आयुष्मान खुराना जी। कौन होंगे दोस्तों? आयुष्मान खुराना जी हो जाएंगे। और दोस्तों आपको याद होगा दिसंबर में ही, 28 दिसंबर या दिसंबर में ही दोस्तों उत्तराखंड के दोस्तों ब्रांड एम्बेसडर बने थे प्रसून जोशी जी। कौन बने थे? प्रसून जोशी जी बन गए थे। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, भूलना नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, how many gold medal has India won in the Commonwealth game 2022? राष्ट्रमंडल खेल में 2022 में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते थे? 18, 20, 21 और 22। जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर दोस्तों 61 नहीं, हाँ 22 22 22। अच्छा दोस्तों अगर हम बात करते हैं कॉमनवेल्थ गेम 2022 का थीम क्या था? थीम सॉरी मैस्कट, शुभांकर क्या था? शुभांकर पैरी द बुल. क्या था दोस्तों? पैरी द बुल था। भारत की कौन सी रैंक आई थी? इंडिया की, इंडिया की फोर्थ रैंक आई थी, ठीक है। टोटल मेडल, मेडल कितने जीते थे भारत ने? 61 जीते थे। गोल्ड कितने जीते थे? 22। सिल्वर कितने जीते थे? 16। ब्रॉन्ज कितने जीते थे? 23। काउंट करेंगे तो 61 आ जाएगा। सबसे ज्यादा हमने गोल्ड दोस्तों, हमने सबसे ज्यादा मेडल किसमें जीते थे? रेसलिंग में जीते थे, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़े। अगला क्वेश्चन दोस्तों, लेकिन यहाँ पे 192 लोग लाइव है, फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, which of the following paramilitary forces has celebrated its 54th raising day on March 2022? <coughs> निम्नलिखित में से किस अर्धसैनिक बल ने अपना चौवनवां स्थापना दिवस 10 मार्च 2022 को मनाया है? सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स या फिर border security force, Assam rifle और सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्सेस। यहाँ पे बीएसएफ, बीएसएफ कह रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सीआईएसएफ। दोस्तों एक बात बताइए, अभी तो मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि 10 मार्च को हम लोग सीआईएसएफ डे मनाते हैं, तो आपसे पूछा जा रहा है कि भैया मार्च को किसने चौवनवां रेजिंग डे मनाया है, तो वो कौन सी थी दोस्तों? सीआईएसएफ, जिसका फुल फॉर्म है central industrial security force, right. चले आगे।
भाई जल्दबाजी में एक दूसरे को कॉपी मत करो। अच्छा दोस्तों बीएसएफ की अगर आप बात आई है तो इसका फुल फॉर्म है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, और ये कहां पे तैनात होते हैं? इंडिया पाकिस्तान और इंडिया बांग्लादेश के बॉर्डर पे तैनात होते हैं। और इस बार दोस्तों 26 जनवरी को, 26 जनवरी की अगर मैं बात करता हूं, ठीक है दोस्तों, गेस्ट कौन था दोस्तों? तो जल्दी से बताइए दोस्तों, इजिप्ट के प्रेसिडेंट थे क्या दोस्तों? इजिप्ट के प्रेसिडेंट थे क्या? और कौन थे दोस्तों? अब्दुल फतेह अल सीसी। कौन थे दोस्तों? अब्दुल फतेह अल सीसी थे, याद रखिएगा। तो सर हमारे को ये क्यों बता रहे हो? क्योंकि यहाँ पे दोस्तों आपको याद होगा बीएसएफ की एक नई टुकड़ी ने दोस्तों यहाँ पे पार्टिसिपेट किया था, जो कि कैमल टुकड़ी थी इनकी दोस्तों, ऊंट वाली टुकड़ी थी, जिसको कहा गया था महिला प्रहरी। क्या कहा गया था? महिला प्रहरी कहा गया था। ये आपको ध्यान रखना है, ये पहली बार ऐसा हुआ है, ठीक है। आगे बढ़े, वेरी गुड अनी लोबजैंग, सम्राट, बलजीत, रवि। अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, When is International Nurses Day celebrated every year? दोस्तों अंतरराष्ट्रीय नर्स दिवस हर साल कब मनाया जाता है? मई 10, 11 मई, 12 मई और 13 मई। कब मनाते हैं दोस्तों नर्स डे? कैप्टन मॉर्गन कह रहे सर 11 होना चाहिए, ओके। तो यहाँ पे मकबूल भी कह रहे हैं सर 11, बलजीत 11 के साथ कुछ लोग 12 कह रहे हैं। तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा 12 मई। 12 मई को दोस्तों सेलिब्रेट किया जाता है यहाँ पे नर्सेस डे, ठीक है, इंटरनेशनल नर्स डे आपको याद रखना है, ठीक है। 1 मई को दोस्तों, 1 मई को क्या मनाया जाता है? लेबर डे मनाते हैं क्या दोस्तों 1 मई को? फटाफट से बताएंगे। चलिए आगे बढ़े, ठीक है, वेरी गुड सम्राट, रवि, कामिनी, तोरशा, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल, Bharti Airtel board has reappointed whom as managing director and CEO for further period of 5 year ending on January 31 2028। Bharti Airtel के बोर्ड ने किसको 31 जनवरी 2028 को समाप्त होने वाली 5 साल की अवधि के लिए प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में फिर से नियुक्त किया है? रजनीश कुमार, गोपाल विठल, एलवी वैद्यनाथन और डॉक्टर मनोज सोनी। कौन है दोस्तों? यहाँ पे विठल विठल जी कह रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर होंगे गोपाल विठल जी, करेक्ट आंसर होंगे। Option number 2 is the correct answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, Who has been appointed as the brand ambassador of Lloyd for Eastern India market in April 2022? अप्रैल 2022 में पूर्वी भारतीय बाजारों के लिए लॉयड के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आमिर खान, दिशा पाटनी, शाहरुख खान और सौरव गांगुली। किसको किया गया दोस्तों? सौरव गांगुली, सौरव गांगुली। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे सौरव गांगुली। इनकी एक किताब है दोस्तों, a century is not enough. क्या दोस्तों? A century is not enough, इनकी एक पुस्तक है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल, what is the name of the anti tank guided missile which was successfully launched by the DRDO on 11 अप्रैल 2022? उस टैंक रोधी निर्दे, निर्देशित मिसाइल का नाम क्या है जिसे डीआरडीओ द्वारा 11 अप्रैल 2022 को सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था? हलीना, सेंट मिसाइल, नाग मिसाइल और अमोघा। क्या था दोस्तों नाम इसका?
हेलेना, हेलेना, तो दोस्तों यहाँ पे जितने लोग हेलेना कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। डीओ, डीआरडीओ की बात की जाए दोस्तों, डीआरडीओ को कब स्थापित किया गया था? इसको उन्नीस सौ अंठावन में किया गया था। हेडक्वार्टर कहाँ पे दोस्तों? न्यू दिल्ली में है। तो सर इसमें डिटेल में जाने की क्या बात है, क्योंकि दोस्तों इसके जो चेयरपर्सन है या फिर हेड है वो दोस्तों कौन है? समीर वी कामत, और वो दोस्तों हाल ही में बने थे, तो आपको ये याद रखेंगे समीर वी, समीर वी कामत, ठीक है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों। 210 लोग लाइव है, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, who has been appointed as the president of Confederation of India Industrial 2022-23? 2022-23 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मुकेश अंबानी, अनिल अंबानी, गौतम अडानी और संजीव बजाज। किसको किया गया दोस्तों? यहाँ पे कह रहे सर संजीव बजाज, संजीव बजाज, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे दोस्तों? संजीव बजाज यहाँ पे करेक्ट आंसर होंगे। अगले क्वेश्चन पे बढ़े, वेरी गुड, यहाँ पे जितने लोग डी कह रहे हैं उनका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, who has become, who has been appointed as the 50th chief justice of India in October 2022? अक्टूबर 2022 में भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? U U Lalit, D Y Chandrachud, Y V Red, Chandrachud और बिजन कुमार मुखर्जी। किसे चुना गया था? D Y Chandrachud, D Y Chandrachud. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अच्छा दोस्तों, पहले अगर आपसे पूछा जाएगा फर्स्ट सीजेआई ऑफ इंडिया कौन थे, तो एच जे कनिया थे। कौन दोस्तों? एच जे कनिया थे, ठीक है। और अभी दोस्तों आपको पता है पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनी है और वो है आयशा मलिक, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, which country will host the 2025 cricket women's ODI world cup? दोस्तों 2025 क्रिकेट महिला ओडीआई विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? इंडिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया। फटाफट से बताइए। यहाँ पे कह रहे सर इंडिया, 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 तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा इंडिया। अच्छा दोस्तों 2025 में करेगा, 2025 से पहले दोस्तों भारत ने कब इसको दोस्तों होस्ट किया था, क्या आपको याद है? जल्दी जल्दी सभी लोग कमेंट करके बताएंगे, मैं आपके लिए यहाँ पे लिखता हूं। दोस्तों वुमेन का पूछ रहा हूं, है वुमेन का, क्या 2012 होगा, 2013 होगा, 2014 होगा, या इनमें से कोई भी नहीं? ये तीन ऑप्शन है आप, ठीक है। तो ये आपके सामने ऑप्शन है, होमवर्क करिएगा 2012, 13, 14, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़े, अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा, Who has been appointed as the next chief operating officer of Meta, formerly known as Facebook? दोस्तों मेटा, जिसे दोस्तों पहले फेसबुक के नाम जाना जाता था, ठीक है, कि अगले मुख्य परिचालन के रूप में किसे नियुक्त किया जाएगा? Mark Zuckerberg, Elon Musk, Parag Xavier. जल्दी से बताइए। यहाँ पे जेवियर ओलिवियन, जो जेवियर, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट होगा जेवियर। अच्छा दोस्तों कई लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर 2014, मैंने आपको ऑप्शन दिया 2012, 13, 14, इसीलिए ऑप्शन दिया था कि आप कंफ्यूज मत होइए। अच्छा, वर्ल्ड कप कितने साल पे होता है सर? चार साल पे होता है। 2025 में करेगा भारत, तो इससे चार साल पहले मतलब 2021 में हुआ होगा, 2021 पहले दोस्तों 2017 में हुआ होगा, और 2017 से पहले 2013 में हुआ होगा, राइट, यही सीक्वेंस होगा। तो ऑप्शन में 2013 आ रहा है तो मेरे ख्याल से 2013 में होना चाहिए ना, चार चार साल पे, तो 2014 कैसे हो जाएगा अगर चार चार साल पे होता है, ठीक है। चलें आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, which day was celebrated as the India's coast guard day 46th raising day in February 2022। ठीक है, आपसे पूछा गया फरवरी 2022 में किस दिन को भारतीय तटरक्षक बल के यहाँ पे छियालीसवें स्थापना दिवस के रूप में मनाया गया है। एक फरवरी, पांच फरवरी, तीन फरवरी और चार फरवरी। जल्दी से बताइए। चार फरवरी कह रहे दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा एक फरवरी। चार फरवरी को दोस्तों अपन लोग कैंसर डे मनाते हैं, राइट, कैंसर दिवस क्या मनाया जाता है दोस्तों? कैंसर डे मनाया जाता है, ठीक है। और अभी दोस्तों फरवरी का महीना चल रहा है, फरवरी का महीना जो खत्म हुआ अभी, उसमें अपन लोगों ने पढ़ा था ना दोस्तों एक फरवरी को क्या पढ़ा था दोस्तों एक फरवरी को कि भैया कोस्ट गार्ड डे मनाया जाता है। तो 2022 में अगर पूछ रहे हैं कि कोस्ट गार्ड डे कब मनाया गया तो आपको पता होना चाहिए एक फरवरी। आगे बढ़े, कंफ्यूज मत होइए दोस्तों, ठीक है, कंफ्यूजन से ही क्या होता है, बड़ी दिक्कत होती है। अच्छा, सेकंड फरवरी को क्या मनाया जाता है दोस्तों? वेटलैंड डे मनाया जाता है। क्या वेटलैंड डे मनाते हैं, ठीक है। अच्छा, हाल ही में दोस्तों अभी एक दो दिन पहले ही 28 फरवरी को क्या मनाया गया दोस्तों? साइंस डे मनाया गया, राइट, साइंस डे मनाया गया है। चले आगे, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Who won a gold medal at the Peru Para Badminton International Championship in December 2022? दिसंबर 2022 में पेरू पैरा बैडमिंटन अंतरराष्ट्रीय चैंपियनशिप में किसने स्वर्ण पदक जीता है? आ, सुकांत कदम, शिव थापा या फिर सात्विक साईराज या फिर सागर दंगी, किसने जीता दोस्तों? सी ऑप्शन, सी ऑप्शन कह रहे हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर होगा वन, सुकांत कदम यहाँ पर करेक्ट आंसर होंगे। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। सी नहीं होगा दोस्तों, जितने लोग यहाँ पे सी कह रहे हैं उनका यहाँ पर गलत हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन सही होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए, which of the following city has hosted the Semicon India conference 2022? निम्नलिखित में से किस शहर ने सेमिकॉन इंडिया सम्मेलन 2022 की मेजबानी की थी? लखनऊ, भोपाल, पुणे और बेंगलुरु। अभी बस दोस्तों अभी का मत बताइएगा, 2022 का पूछा जा रहा है। भोपाल, कुछ लोग कह रहे हैं सर पुणे, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा बेंगलुरु। बेंगलुरु ने की थी। अच्छा, बेंगलुरु को हम लोग किस नाम से जानते हैं? सिलिकॉन सिटी। क्या दोस्तों सिलिकॉन सिटी कहा जाता है या फिर IT city के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। बेंगलुरु किसकी कैपिटल है दोस्तों? कर्नाटका की है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा दोस्तों, who has been appointed as the private secretary to prime minister Narendra Modi in May 2022? मई 2022 में प्रधानमंत्री मोदी के निजी सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? उमंग नरूला, दिश्वर शर्मा, विजय कुमार देव और विवेक कुमार। किसको किया गया था दोस्तों?
यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन कह रहे हैं विवेक कुमार। आकाश, पीडीएफ कहां से मिलेगी? आकाश, टेलीग्राम से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। टेलीग्राम पे आपको सिर्फ सर्च करना है at the rate Gaurav sir testbook. क्या करना है? गौरव सर testbook आपको सर्च करना है, वहां पे एक पब्लिक ग्रुप मिलेगा, उधर से पीडीएफ मिल जाएगी। मैं लिंक आपको दे देता हूं लाइव चैट पे, ठीक है, जिससे आप वहां पे कनेक्ट कर पाओगे और पीडीएफ भी कलेक्ट कर पाओगे। तो ये रही दोस्तों आप लोगों के लिए लिंक लाइव चैट पे, जिससे आप लोग क्या कर सकते हो, पीडीएफ कलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अगले क्वेश्चन में बढ़े। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा। दोस्तों, in which city union minister Nitin Gadkari has inaugurated, inaugurated the twelfth national highway projects on 29 April 2022। दोस्तों 29 अप्रैल 2022 को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किस शहर में 12 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन किया था? मुंबई, अहमदाबाद, पुणे और हैदराबाद। फटाफट से बताइए। हैदराबाद करें कुछ लोग मुंबई, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों हैदराबाद। हैदराबाद को हम लोग किस नाम से जानते हैं दोस्तों? सिटी ऑफ पर्ल के नाम से जानते हैं। किस नाम से? सिटी ऑफ पर्ल, ठीक है, ये याद रखिएगा। किसकी कैपिटल है दोस्तों? ये तेलंगाना की कैपिटल है। किसकी है? तेलंगाना की कैपिटल है, ये याद रखेंगे। अच्छा, भारत का सबसे बड़ा हाईवे कौन सा है दोस्तों? एन एच फोर्टी फोर है, ये याद रखेंगे, श्रीनगर से कन्याकुमारी। अगले क्वेश्चन बढ़े, चलिए अगला सवाल दोस्तों, Who won a gold medal in men's 200 meter butterfly event at the Danish Open Swimming Meet in Copenhagen, Denmark in April 2022? अप्रैल 2022 में डेनमार्क के कोपेनहेगन में डेनिश ओपन स्विमिंग मीट में पुरुषों की 200 मीटर बटरफ्लाई स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता है? अमित पंघल, मिथुन मंजुनाथ, सज्जन प्रकाश और विश्वनाथ सुरेश। किसने जीता दोस्तों? यहाँ पे सज्जन प्रकाश, सज्जन प्रकाश कह रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन हो जाएंगे? सज्जन प्रकाश ने जीता था, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, which state has launched the Swanirbhar Nari scheme empower the indigenous weaver of the state in July 2022? दोस्तों किस राज्य ने जुलाई 2022 में राज्य के स्वदेशी बुनकरों को सशक्त बनाने के लिए स्वनिर्भर नारी योजना शुरू की? उत्तर प्रदेश, गोवा, गुजरात और असम। जल्दी से बताइए दोस्तों। आज सीजीएल टीयर 2 में भी दोस्तों योजना और स्कीम से पूछा गया था, तो स्कीम और योजना अच्छे से करिएगा, ठीक है। आज दोस्तों अटल पेंशन योजना के तहत कुछ क्वेश्चन आया था, किसके तहत आया था मैं यहाँ पे लिख देता हूं, अटल पेंशन योजना, ठीक है। जिन लोगों ने एग्जाम दिया है होगा उनको पता होगा, ठीक है। ये आज सवाल देखने को मिला है सीजीएल टीयर 2 में, मतलब दोस्तों योजना और स्कीम तो आपके लिए इंपॉर्टेंट ही है, ठीक है। यहाँ पे असम, असम कह रहे दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा असम, ठीक है। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर है, ठीक है। आगे बढ़े, हाँ जी बहुत बढ़िया, असम जितने लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, in April 2022 badminton Asia championship 2022 began in which country? 2022 में दोस्तों किस देश में बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2022 हुई थी? इंडोनेशिया में हुई थी, जापान, इंडिया या फिर फिलीपींस? कहां पर हुई थी दोस्तों?
फटाफट से बताएंगे सभी लोग। यहाँ पे कह रहे सर फिलीपींस होना चाहिए, ओके रोहित फिलीपींस कह रहे हैं, बलजीत कह रहे हैं सर इंडोनेशिया, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा दोस्तों? फिलीपींस करेक्ट आंसर होगा। फिलीपींस की कैपिटल क्या है? मनीला। क्या दोस्तों इसकी कैपिटल मनीला है, और मनीला में ही दोस्तों हेडक्वार्टर है एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक का, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़े, अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Who has been conferred with the Dr. V. Shantaram Lifetime Achievement Award at the 17th Mumbai International Film Festival of India 2022? सत्रहवें Mumbai International Film Festival of India 2022 में doctor V Shantaram lifetime achievement award से किसे सम्मानित किया गया है? अनुपम खेर, परेश रावल, अनुराग कश्यप और संजीत नार्वेकर। यहाँ पे संजीत कह रहे हैं सम्राट, अनुष्का, ओके, लोबजैंग, नि, निजू, ओके। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? करेक्ट आंसर होगा संजीत नार्वेकर, करेक्ट आंसर होंगे। अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे दोस्तों, 200 लोग लाइव हैं, फटाफट से एक बार जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके लिए, Indian Railway has come up with the which of the following initiative to track lost belonging of passenger. भारतीय रेलवे ने यात्रियों के खोए हुए सामान को ट्रैक करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पहल शुरू की है? मिशन अमानत, सम्मान, संपर्क और रेल। क्या दोस्तों क्या शुरू किया था? अमानत, अमानत यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा मिशन अमानत। अभी दोस्तों आपको पता है केटरिंग, आपको दोस्तों खाना वगैरह मंगाना हो तो दोस्तों यहाँ पर एक ऐप दोस्तों यहाँ पर स्टार्ट किया गया है रेलवे के द्वारा, तो वो दोस्तों किसको किया गया, कौन सा ऐप है दोस्तों सभी लोग बताएंगे कमेंट करके रेलवे के लिए, तो जिससे आप लोग खाना वगैरह बड़े इजीली मंगा सकते हो। वेरी गुड, जूप, जूप जितने लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? जूप यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलें अगले क्वेश्चन पे, बहुत बढ़िया। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए, M S Dhoni has step down as captain ahead of IPL 2022 season in March 2022, who succeed him? दोस्तों एम एस धोनी ने मार्च 2022 में आईपीएल 2022 सीजन से पहले कप्तान के रूप में पद छोड़ दिया है था, उनका उत्तराधिकारी कौन था? रविचंद्रन अश्विन, रोहित शर्मा, ऋषभ पंत और रविंद्र जडेजा। कौन थे दोस्तों? रविंद्र जडेजा, रविंद्र जडेजा करेक्ट आंसर हो जाएंगे यहाँ पे रविंद्र जडेजा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं दोस्तों, Who has won the Laureus World Sports Person of the Year Award? Laureus World Sports Person of the Year का पुरस्कार किसने जीता था? Max Verstappen, Lionel Messi, Roger Federer या फिर माइकल शुमाशर? किसने जीता था दोस्तों? यहां पर ठीक है, बहुत बढ़िया, यहां पे करेक्ट आंसर होगा ए ऑप्शन, ठीक है। यहाँ पे कह रहे हैं सर प्लीज अपडेट क्वेश्चन, पुराने क्वेश्चन है, तो दोस्तों मैं वन ईयर के क्वेश्चन ही तो लेकर आया हूं दोस्तों, जनवरी से लेके अब तक के जनवरी के क्वेश्चन लेकर आया, क्योंकि आपको पता है दोस्तों सीएचएसएल का एग्जाम आपका मार्च में है, तो फरवरी के बहुत कम चांसेस से पूछेगा, लेकिन दोस्तों एक साल के करंट अफेयर हम कर रहे हैं तो 2022 से लेके 2023 करने की कोशिश हम कर रहे हैं, ठीक है। हालांकि हम फरवरी भी थोड़ा थोड़ा डिस्कस करते जा रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों पुराने ही क्वेश्चन पूछेगा ना, नए क्वेश्चन कैसे पूछेगा? पूछना भी चाहेंगे तो उसको तो हम कवर कर ही रहे हैं। हम लोग ने दोस्तों मार्च के कर रहे हैं, अप्रैल के कर रहे हैं, मई के कर रहे हैं, दिसंबर के कर रहे हैं, नवंबर के कर रहे हैं, तो यही तो क्वेश्चन पूछेंगे।
चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, who has been elected as the chairperson of the Haj committee of India in April 2022? अप्रैल 2022 में भारत की हज समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त चुना गया था? रजनीश कुमार, एलवी वैद्यनाथ, सुमन के बेरी और एपीजे, सॉरी यहाँ पर एपी अब्दुल्ला कुत्ती। जल्दी से बताइए। ठीक है, बाकी लोग क्या कहेंगे? From which month I have to study for CHSL? So CHSL के लिए दोस्तों एक देखिए, अब यहाँ पे देखिए 9 मार्च को आपका एग्जाम हो रहा है, ठीक है, तो हम लोग लास्ट का एक महीना छोड़ देते हैं, तो आप लोग 9 फरवरी तक छोड़ दो, मतलब फरवरी का महीना छोड़ दो, तो अब दोस्तों बचता है जनवरी 2023 को तो करना ही करना है, ठीक है। अब इससे पहले दोस्तों कितना करें, तो दोस्तों मैं हमेशा कहता हूं कम से कम अगर आपने पहले नहीं पढ़ा है तो 8 से 6 महीने का कवर करिए, मैं ऐसा कहता हूं, ठीक है, कितना, 8 से 6 महीने। लेकिन अगर आप पहले से ही शुरुआत करके आ रहे हो दोस्तों, पढ़ते आ रहे हो, तो दोस्तों जनवरी 2022 से कर लीजिए, मतलब एक साल पूरा कर लीजिए, तो आप लोग यहां पर अच्छा परफॉर्म कर पाओगे। आज सीजीएल में भी दोस्तों टीयर 2 जिन्होंने दिया है उनका भी दोस्तों अगर आप देखोगे तो 5 से 6 क्वेश्चन दोस्तों, 25 में से 5 से 6 क्वेश्चन जो है करंट अफेयर के आए थे, जिसमें से मैंने आपको बताया दोस्तों कि एक तो अटल पेंशन योजना पे था, एक दोस्तों अवार्ड पे पूछा गया था, ध्यानचंद अवार्ड वगैरह पूछा गया था, उससे क्वेश्चन था, ठीक है, एक दोस्तों स्कीम से पूछी गई। तो इस तरीके के क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं आपके एग्जाम में, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़े। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अच्छा यहाँ पे तो दोस्तों एपी, यहाँ पे एपी अब्दुल्ला कुत्ती करेक्ट आंसर होंगे। सुमन के बेरी दोस्तों क्या बने थे? ये वाइस चेयरमैन बने थे। क्या बने थे? वाइस चेयरमैन बने थे किसके? नीति आयोग के दोस्तों, ठीक है, नीति आयोग के। इनको भी दोस्तों 2022 में नियुक्त किया गया था, ठीक है। अगला question, Samir Kamat has been appointed as the new chairman of which organisation? अभी थोड़ी देर पहले हमने बात की थी दोस्तों समीर वी कामत, समीर कामत को किस संगठन का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? सीएसआईआर, इसरो, डीआरडीओ और सीपीसीबी। यहां पे कह रहे हैं सर होना चाहिए डीआरडीओ, डीआरडीओ, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? DRDO is the correct answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, on what type of surface the Wimbledon tennis tournament is played? दोस्तों विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट किस प्रकार के सतह पर खेला जाता है? Hard court, hard sorry hard cut court, hard court, grass court और क्ले कोर्ट, किस पे खेला जाता है? विंबलडन दोस्तों, विंबलडन क्ले कोर्ट पे नहीं होता है दोस्तों, ये ग्रास कोर्ट पे होता है। किस पे होता है विंबलडन? ये ग्रास कोर्ट पे होता है। देखिए सबसे पहले होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, क्या होता है दोस्तों? ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है। फिर उसके बाद होता है फ्रेंच ओपन, क्या होता है? फ्रेंच ओपन होता है। फिर होता है विंबलडन, क्या होता है? विंबलडन होता है। और फिर होता है दोस्तों यूएस ओपन, ठीक है। और जो ऑस्ट्रेलियन और यूएस ओपन है ये हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है। किस पे? हार्ड कोर्ट पे। फ्रेंच जो है दोस्तों ये क्ले कोर्ट पे खेला जाता है। विंबलडन जो है ये ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है। और दोस्तों ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 किसने जीता है? नोवाक जोकोविक ने जीता है, ठीक है। और हाल ही में दोस्तों अगर हम बात करें किस टेनिस प्लेयर ने, भारतीय टेनिस प्लेयर ने रिटायरमेंट ली थी, तो वो थी सानिया मिर्जा। और दोस्तों यहाँ पे रॉजर फेडरर ने रिटायरमेंट ली है, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। ये क्वेश्चन दोस्तों आप सभी लोग होमवर्क करेंगे, ठीक है, ये सभी लोग को कमेंट बॉक्स में आंसर करना है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों ये क्वेश्चन आपके एग्जाम का पूछा गया है। अब मैं बता दूं ये कौन से एग्जाम में पूछा गया है, ये आपके दोस्तों याद रखिएगा सीजीएल टीयर वन में पूछा गया था, ठीक है, नौ दिसंबर शिफ्ट वन में, जिनके भी दोस्तों नौ दिसंबर शिफ्ट वन को पेपर थे, सीजीएल टीयर वन में ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने दोस्तों किए हैं करंट अफेयर के सवाल, ठीक है। और ये दोस्तों डेली क्लास होती है मंडे टू फ्राइडे। कब होती है दोस्तों? मंडे टू फ्राइडे होती है शाम को चार से पांच बजे, जहां पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हो, जहां पर हम लोग दोस्तों वन ईयर के करंट अफेयर करने की कोशिश कर रहे हैं। हजार क्वेश्चन का टारगेट रखा गया है कि जिससे आप लोग दोस्तों एटलीस्ट हजार क्वेश्चन वो करके जाएं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और दोस्तों इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, टेंशन नहीं लेना है पीडीएफ के लिए। पीडीएफ के लिए कहां पे जाना है आपको? पीडीएफ के लिए सिंपली आपको टेलीग्राम पे जाना है, ठीक है। टेलीग्राम पे जाने के बाद सिर्फ सर्च करना है आपको at the rate Gaurav sir testbook. क्या सर्च करेंगे दोस्तों? At the rate Gaurav sir testbook search करेंगे। वहां पे दोस्तों सारे अपडेट्स मिलते हैं, पीडीएफ मिल जाती है, यूट्यूब सेशंस के अपडेट मिल जाते हैं, ठीक है, तो वहां से आप जुड़ पाएंगे। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को यहीं पे करेंगे समाप्त। सेशन अगर अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और अभी ले रहे विदा, मिलेंगे अगले सेशन में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।